हेलो गाइस, राधे राधे, कैसे हो आप? आई होप आप सब ठीक होंगे। गाइस, इसमें मैंने सितारे लगाए हैं और पूरा न्यू डिज़ाइन ड्रेस बनाया है laddu gopal जी का। बिना अस्तर, बिना बुकरूम, बिना रिबिन कुछ भी यूज़ नहीं किया है, बिना बुकरूम ये ड्रेस मैंने बनाया और बहुत ही इजी तरीके से पूरे वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बाय बताया है। और ये सितारे भी मैंने कैसे लगाए वो भी मैंने वीडियो में बताया है। तो यहाँ पे मैंने छः नंबर के कान्हाजी लिए, ये ड्रेस हम पाँच छः को आसानी से पहना सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है गाइस। गाइस मैंने और भी बहुत सारे laddu gopal जी के ड्रेस के, ज्वेलरी के, कुकिंग के, हैंडवर्क के, टीचिंग के वीडियोस बनाए हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अब हम पहनाएंगे घेरा। गाइस ये पंखुड़ियों बनाना बहुत ही इजी तरीका है। छोटी-छोटी मैंने पत्ते बनाए हैं और सारे सेट करके टीच करके ये घेरा बनाया है। और ये हमारी प्यारी सी कैप, कैप तो दो मिनट में गाइस बन जाती है। वीडियो शायद थोड़ा लंबा हो जाए लेकिन जानकारी आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी गाइस। तो देखिए गाइस कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और ज़्यादा पसंद आए तो अपने मित्रों में वीडियो को ज़रूर शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। तो चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैंने एक साथ तीन ब्लाउज कटिंग किए थे और उसी में से एक छोटे-छोटे टुकड़े बचे हैं, तो इस टुकड़ों की मदद से हम ड्रेस बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कागज़ लिया, इसकी लंबाई फोर इंचेस है और चौड़ाई इसकी थ्री इंचेस है। हम इसकी पत्ती बनाएंगे, छोटे-छोटे पहले पत्ते बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने हाफ इंच पर मार्क किया है और यहाँ पे तिरछा भी मैं हाफ इंच मार्क करूँगी और यहाँ पे ड्रॉ करूँगी पत्ते का आकार। तो ये पंखड़ी हमारी अच्छी तरह से मैं कट कर लूँगी। अभी टेढ़ी लग रही है, फिर से कट कर लूँगी। तो ये हमारी पंखड़ी बनके रेडी है। अब हम इस छोटे टुकड़ों पर ये पंखड़ी रखेंगे, अच्छी तरह से सेट करके हम कट कर लेंगे। अगर आपको इस तरह से कटिंग नहीं आता है तो पहले आप ड्रॉ कर लीजिए, बाद में आप कटिंग करिए। तो कुछ इस तरह से हमें सारी कपड़े की ऐसी ही पंखड़ियों को कट कर लेना है और दो दो है, क्योंकि हाँ यहाँ पे हम बिना बुकरूम बिना अस्तर ये बनाएंगे। तो कुछ इस तरह से हमें टीच कर लेना है। तो देखिए ध्यान से गाइस, ऊपर की तरफ मैं किस तरह से टीच करती हूँ। तो कुछ इस तरह से धीरे धीरे हमें राउंड में टीच करना है। कुछ इस तरह से हमें बार बार घुमाना पड़ेगा, तभी ये राउंड शेप आएगा गाइस। ऐसे ही हम दूसरी पंखड़ी पर भी इस तरह से राउंड में टीच कर लेंगे। बहुत ही इजी और आसान तरीका है गाइस। तो तीनों में मैंने टीच कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से छोटे-छोटे कट्स लगा देंगे ताकि राउंड की फिनिशिंग अच्छी आए। खास हमें कट करना ही है गाइस, और ध्यान में रहे कि हमें जो सिलाई की है ना वो कट ना हो जाए। तो देखिए मैंने तीनों पत्ती में इस तरह से कट कर लिया है। अब हम इसको इस तरह से सीधा कर लेंगे।
बहुत ही इजी तरीका है, आसानी थी हम पूरी कोने निकालेंगे, अच्छा सा राउंड शेप दे देंगे। तो देखिए ये हमारी पत्ता बनके रेडी है। बस इसी तरह से हमें सारे पत्ते को पलटाना है, अच्छी तरह से कोने निकालने हैं गाइस। तो देखिए मैंने तीनों को अच्छी तरह से, अब मैंने यहाँ पे सितारे लिए हैं, ये शीशे के हैं और फेविकॉल लिया है। आपके पास कोई भी चिपकाने वाली चीज़ हो आप ले लीजिए। और ये सितारे बाजार में मटेरियल्स की दुकान पर मिल जाते हैं आसानी से, जहाँ से हम सुई धागे लाते हैं ना, वहीं से ये सितारे मिल जाते हैं, बहुत ही कम प्राइस में मिलते हैं। तो कुछ इस तरह से इनके ऊपर हमें टीच करके अटैच कर देना है। अटैच करने के बाद हमें दो घंटे तक इसको सूखने देना है, ताकि ये जब हम ड्रेस बनाएंगे ना तब ये इधर उधर हिले नहीं। तो इसको हम अच्छी तरह से सूखने देंगे। तो देखिए ऐसे ही मैंने बहुत सारी पंखड़ियाँ बना ली है, पत्ते बना लिए हैं। अब हम इसका घेरा बनाएंगे। तो पहले हम चोली बनाएंगे। तो इसकी लंबाई है साढ़े पाँच इंच और चौड़ाई इसकी दो पॉइंट टू इंचेस है। तो कुछ इस तरह से दो स्ट्रिप और काटी है मैंने, तो ये वन इंचेस है। इस तरह से सिंगल फोल्ड करना है और एक कपड़ा इनके ऊपर रखना है और यहाँ पे टिच करना है। बहुत ही इजी तरीका है गाइज। मैं यहाँ पे पाइपिंग बना रही हूँ ताकि चोली की जो लुक है वो ज़्यादा अच्छी आए। तो कुछ इस तरह से मोड़ना है। ऐसी ही पाइपिंग हम ब्लाउज, ड्रेस में, शेरवानी में भी बनाते हैं गाइस। तो देखिए कितना बढ़िया लुक आ रहा है। ऐसी ही हम दूसरी बना लेंगे। अब हम दोनों को इस तरह से मिलाएंगे और टिच करके दोनों को जोड़ देंगे। बहुत ही इजी तरीका है गाइस। तो देखिए ये मैंने जोड़ दिया है। तो ये मैंने सिलाई ढाई इंच की है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे और दोनों किनारों पर सिंगल फोल्ड करके टिच कर लेंगे। अब हम कमर पर बांधने के लिए डोरी यहाँ पे अटैच करेंगे। आप चाहो तो घेरे के साथ भी चोली को टिच करके अटैच कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे अलग से रखूँगी। अब हम लगाएंगे फेविकॉल और इनके ऊपर लगाएंगे ये सितारे। सितारे लगाने के बाद हम दो घंटे तक इसको सूखने देंगे। अब हम बनाएंगे मुकुट। तो यहाँ पे मैंने दो पार्ट लिए, इसकी लंबाई है फोर पॉइंट टू इंचेस और चौड़ाई टू इंचेस है। एक स्ट्रिप वन इंचेस रखिए, इसको भी हम पाइपिंग बनाएंगे बहुत ही इजी तरीके से। जैसे हमने चोली में पाइपिंग बनाई वैसे ही हम इसमें भी बनाएंगे। बस सिंपल सा हमें टिक्स कर लेना है और कुछ भी नहीं करना है। अब हम दोनों किनारों को मिलाएंगे और यहाँ पे टिच कर लेंगे। दो बार टिच करके पक्का कर लेंगे और एक्स्ट्रा जो है वो कट कर लेंगे। अब हम इस तरह से इसको गोल बनाएंगे। फिर हमें यहाँ पे अच्छी तरह से इस तरह से पकड़ना है और यहाँ पे टीच कर लेना है। आप चाहो तो सुई और धागे की मदद से टाके भी ले सकते हैं। ऐसे भी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, आप देख लीजिएगा मेरी चैनल पर जाकर। तो अब मैंने सीधा कर लिया है। तो ये प्यारी सी हमारी दो मिनट में बन गई कैप। अब हम इस पर भी ये सितारे लगाएंगे।
और सूखने देंगे दो घंटे तक। अब हम बनाएंगे घेरा। तो यहाँ पे मैंने एक राउंड बनाया है, तो इसकी लंबाई है टू इंचेस। इस तरह से मोड़ कर बनाएंगे तो ये वन इंचेस है। अब ये पूरे राउंड में हम सारी पंखुड़ियों को इस तरह से सेट करेंगे पूरे राउंड में। ये करना खूब ज़रूरी है गाइस, क्योंकि हमें राउंड में बाल गोपाल जी को ड्रेस पहनाते हैं। अगर हम सीधा ही अगर टीच कर लेंगे तो ये राउंड का शेप नहीं आएगा। इसीलिए हमें पहले अच्छी तरह से सेट करके राउंड बनाना है। तो कुछ इस तरह से हमें राउंड करना है। आपको बता दूं कि ये सारी पंखुड़ियाँ मैंने ट्वेंटी एट बनाई है। आप कम ज़्यादा आप अपनी laddu gopal जी के हिसाब से बना सकते हैं। अगर छोटे हैं तो आपको पंखुड़ियाँ कम बनानी है और बड़े हैं तो आपको पत्ते ज़्यादा बनाने हैं। आप इसको पत्ता कहते हैं कि पंखुड़ियाँ कहते हैं, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइस कुछ इस तरह से हमें पूरे राउंड में पंखुड़ियों को रखना है और टिच करते जाना है। गाइस हम पूजा पाठ तो सुबह शाम करते हैं, तो पूजा में यूज़ होने वाली रुई की बत्ती के भी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। कपूर बत्ती, हल्दी की बत्ती, कुमकुम बत्ती, लंबी बत्ती, नवरात्रि की बत्ती और एक साल तक हम कैसे स्टोर करेंगे पूरी बत्ती को, वैसे भी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो देखिए मैंने पूरा राउंड बना लिया है और अच्छी तरह से सेट भी किया है। फिर मैंने वो कागज़ कट कर लिया है। अब हम बनाएंगे नेफा। तो कुछ इस तरह से डबल फोल्ड करना है और घेरे को हमें उल्टा करना है और ये टीच करके इस स्ट्रिप को हमें अटैच कर देना है। बहुत ही इजी और आसान तरीका है गाइस। अब हम जो एक्स्ट्रा है ना, एक बार फिर से टिच करके पक्का कर देंगे और एक्स्ट्रा हम कट कर लेंगे कुछ इस तरह से, ताकि हमारी डोरी अच्छी तरह से खिसके। अगर ये कपड़ा होगा तो डोरी अच्छी तरह से खिसकती नहीं है गाइस, वो ध्यान में रखना है। अब हम बीच में डोरी डालेंगे। ये डोरी बाज़ार में कम खर्च में आसानी से मिल जाती है, रुपये की मीटर मिलती है गाइस। तो बहुत सारे ड्रेस में हम ये डोरी लगा सकते हैं। तो गाइस ये हमारा प्यारा सा ड्रेस बनके रेडी है गाइस। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने मित्रों में वीडियो को ज़रूर शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। राधे राधे, हरे कृष्णा।